Hello everyone, welcome again Samar zero zero seven vlog. तो दोस्तों आज मैं आप लोग को पांच बातें बताने वाला हूं जो आपको बहुत ध्यान रखना है अगर आप Qatar आ रहे हैं। नंबर एक बात, जब आप airport के लिए निकले सबसे पहले अपना पासपोर्ट, टिकट और उसमें डेट और टाइम चेक कर लें, क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर वाला टाइम होता है, तो आप वो देख लीजिए, ठीक है। और दूसरी चीज़, लगेज का वेट बिल्कुल परफेक्ट कर लीजिए। लगेज अगर जितना लिखा उतना ही रखिए, क्योंकि एक आध किलो ज़्यादा आ जाता है लेकिन बाद में होती प्रॉब्लम। और सबसे इम्पोर्टेंट जो बात वो ये है, कोई भी हो, रिश्तेदार हो या दोस्त यार हो, आप जिसे जानते ना हो या जानते भी हों, तो सबसे पहली बात ये, अगर वो कोई सामान दे तो उसको आप पहले से सही से चेक कर लीजिए, उसमें कुछ गलत सामान तो नहीं है। और दूसरी बात ये कि कुछ दवाएं हैं जो लोग देते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए वो किस चीज़ की दवा है, क्योंकि बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जो कि Qatar में बैंड है। तो जैसे कि आप कुछ दवाएं हैं वो लाने से बचे, नींद की टेबलेट वो लाने से बचे, प्रेगनेंसी के लिए अगर कोई देता है तो वो लाने के लिए बचे। इसी तरह की और भी जो दवा आती हैं जो आपको बिना डॉक्टर के पेपर के और डॉक्टर के साइन के नहीं मिलती हैं फार्मेसी में, मेडिकल स्टोर में, तो वो दवा लाने से बचें खुद भी। और जब कोई दवा दे तो ज़्यादातर कोशिश करें दवा देख लें क्या कौन सी दवा है। कभी-कभी ऐसा होता है किसी ने आपको दवा दी और आपने दवा ला के दे दी और आपको पता नहीं उसने कौन सी दवा दिया है कि नहीं दिया है। और यहाँ airport पे जब आप रोके जाते हैं तो हर चीज़ की एक क्वांटिटी है, कितनी दवा आप ला सकते हैं, जिसकी दवा हो उसका बिल हो, पेशेंट हो, उसकी रिपोर्ट हो, तो सब कुछ चाहिए होता है प्रूफ के तौर पे। तो आप एहतियात करिए, अगर कोई दवा ववा दे तो मत लेके आइए, और अगर दवा लेके आइए तो दवा का बिल और वो दवा देखिए किस चीज़ की है, कोई ऐसी दवा तो नहीं है, आप गूगल पे देख लीजिए जो बैंड है Qatar में। और नींद की दवा तो बिल्कुल ही ना लाइए, क्योंकि नींद की दवा तो नशे में भी यूज़ होती है, तो इसलिए बचिए उससे। तो थोड़ी देर के लिए बुरे बन जाइए, लेकिन आगे के लिए आप हमेशा अच्छे रहेंगे। और चौथी बात यह है कि आप अगर कोई भी चीज़ लाते हैं Qatar में, जैसे तम्बाकू है, मसाले हैं, गुटखा है, ये सब कुछ लेके आ रहे हैं, तो वो भी अगर airport पे चेकिंग होगी तो उसको निकाल लिया जाएगा, वो भी प्रतिबंध है, ममनू है, और यहाँ पे लाना मना है। तो यह मसाले बिकते नहीं, बहुत से लोग दो नंबर से लेके आते, मसाला हुआ, तम्बाकू हुआ, तो उसको ना लेके आइए, ठीक है। पांचवी चीज़ ये, कोई भी अगर आपका रिलेटिव आपको कोई भी पार्सल देता है कि भाई आप लेके चले जाइए, मेरे मिलने वाले वहाँ पे हैं, उनको ये दे दिया करें और पैक है और आपको पता ही नहीं उसके अंदर क्या है। सबसे पहली बात, सामान उसी का लेके आइए जो आपके घर का हो।
ऐसे नहीं कि आपके दोस्त का या कोई मिलने वाला है, किसी ने कोई सामान दिया है तो उसमें फ्रॉड हो सकता है, आपको पता नहीं। और सामान जिसका भी लीजिए आप खोल के चेक कर लीजिए क्या सामान है, जो बताए वही दे रहा है कि नहीं दे रहा है। अंदर कुछ ऐसा सामान नहीं है जो मना है, नहीं तो आपको airport में आएंगे तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। और मैं आपसे एक बात ये कहना चाहता हूँ कि आप जब इंडिया में आते हैं Qatar और वीज़ा लेते हैं, तो जब आप मेडिकल के लिए जाते हैं तो आपको वहाँ पे बता दिया जाता है कि आपका क्या काम है। आप वहाँ पूछ भी सकते हैं, बताते भी हैं वो लोग कि आपका क्या काम है, कितनी सैलरी है, कौन सी कंपनी में है। तो इससे अब ये होता है जब इंडिया में मेडिकल हो जाता है तो लोगों को पता रहता है और फंसने के चांसेस नहीं होते, क्योंकि इंडिया में मेडिकल जब होगा तो आपको इन्फॉर्मेशन देंगे और समझ लीजिए एग्रीमेंट हो जाता है। पहले क्या होता था, मेडिकल यहाँ होता था तो आदमी को पता नहीं रहता था कि आप आपने वीज़ा लिया डायरेक्ट आप आ गए, उसके बाद आपको लेके जाने वाला कौन है, क्या काम है, फिर वही मेडिकल कराता था। लेकिन अब जब से इंडिया में मेडिकल होता है और अपनी अपनी कंट्रियों में होता है, जैसे नेपाल पाकिस्तान में, तो अब लोगों को ये पता रहता है वो किस काम में जा रहे हैं, तो ये फ़ायदा है। और वहाँ पे सिम भी आपको देंगे, ये उसमें कुछ जीबी डाटा होता है और कुछ कॉलिंग होती हैं जो आप यहाँ पे आके अपने कांटेक्ट कर सकते हैं, बाद में आप सिम खरीद सकते हैं। और आने के टाइम ये एहतियात रखें कि लगेज परफेक्ट हो, और अगर पहली बार आ रहे हैं Qatar या कहीं पे भी तो कम से कम तीन घंटे पहले airport पहुंच जाएं, क्योंकि कभी-कभी लाइन बहुत लंबी होती है और फिर उसके बाद जब आपका नंबर आता है तो बोर्डिंग बंद होने का टाइम आ जाता है। और अगर उस समय आपके डॉक्यूमेंट में एक भी प्रॉब्लम होगी, स्पेलिंग में, टिकट में, टाइमिंग में, तो आपको कोई ऑप्शन नहीं बचेगा सही कराने का, फिर आपका वो टिकट कैंसिल कर देंगे क्योंकि वहाँ पे फ़्लाइट का टाइम मिलेगा। लेकिन जब आप पहले पहुँच जाते हैं तीन साढ़े तीन घंटे पहले, तो आपके पास टाइम होता है। आप किसी को भी कुछ प्रॉब्लम हुई टिकट में या वीज़े में तो आप कॉल करके ऑनलाइन सब काम हो सकता है, पी डी एफ आपके पास तुरंत आ सकता है। इसलिए तीन घंटे पहले पहुंचिए और airport का में जो भी जाते हैं तीन घंटे पहले बता भी दिया जाता है, जो टिकट करते हैं एजेंट वो बता देते हैं। तो ये कहना। और Qatar बहुत ही अच्छी जगह है, यहाँ आने के बाद कुछ चीज़ों का आपको ख्याल रखना है, उसके लिए हम बाद में वीडियो बनाएंगे कि यहाँ आने के बाद वो काम बिल्कुल ना करें, अगर वो काम करा तो आप बहुत बुरा फंस जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप नए Qatar में आ रहे हो तो बेस्ट ऑफ लक, आराम से आइए, कुछ वो नहीं। और प्लेन की खिड़की बिल्कुल ही मत खोलिएगा, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो जब तक के लिए चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। Okay bye.